वो एटीट्यूड कैसे आया मेरे अंदर? वो एटीट्यूड इसी कारण से आया कि मैं अंग्रेज़ों को अपना बाप नहीं मानता और आप भी अंग्रेज़ों को अपना बाप मानना छोड़ दीजिए। सिंपल एज that, समझे? अंग्रेजी को इतना यूज़ करिए जितनी इसकी ज़रूरत हो। इंडिया में अगर बंदी पटाने में ज़रूरत पड़ रही है उसको करिए, लेकिन ऐसा नहीं है कि अंग्रेजी बोलने में आपको घमंड आ रहा है। कभी घमंड मत करिए, अपनी भाषा ही आपकी सबसे बढ़िया है। सो नमस्कार दोस्तों, I hope आप सब ठीक ठाक होंगे, मैं भी ठीक ठाक हूँ और आपके लिए एक नया वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तो इस वीडियो में मैं बात करूँगा इंग्लिश की अहमियत, इंपॉर्टेंस ऑफ इंग्लिश, और Dating कॉन्टेक्स्ट में बात करूंगा, पर मैं ओवरऑल जो है लाइफ में इंग्लिश के अहमियत के बारे में बात करूंगा। ये भी बात करूंगा कि इंग्लिश की अहमियत इंडिया में और इंग्लिश की अहमियत बाहर, क्योंकि ये दो चीज़ें थोड़ा हमें डिफरेंट तरीके से देखनी पड़ेंगी, बहुत ज़रूरी है। तो होता क्या है कि एक बार ऐसा हुआ था कि मैं अपने एक जर्मन दोस्त के साथ, मैं पोलैंड में था, वारसॉ में, तो अभी पिछले साल की बात है, तो मैं उसके साथ बूट कैंप जो है, वो बूट कैंप से पहले मैं थोड़ा, मेरे पास फ्री टाइम था, तो मैं दिन में हम कॉफ़ी पी रहे थे एक कैफ़े में, और मैंने देखा कि एक इंडियन कपल जो है कैफ़े में एंटर किया है और वो उसने जो है आपस में बात कर रहे हैं, और मैंने उनसे लाइक बात करनी शुरू करी, तो मैं उनसे हिंदी में बात कर रहा था और वो मुझे इंग्लिश में आंसर दे रहे थे। तो फिर क्या हुआ कि हम इंग्लिश में वो हो गए, कन्वर्ट, हमने हमने कर लिया कन्वर्जन, इन द सेंस कि जब वो जब मुझे इंग्लिश में आंसर देना तो फिर मैं इंग्लिश में बात करनी शुरू कर दी। तो बा वो करने के बाद वो करके हम वो चले गए। तो मेरे दोस्त ने कहा कि जो है कि आप जो है जो आपकी जो भाई इंडिया से हैं, वो भी इंडिया से हैं, आप भी इंडिया से हो, मैं भी इंडिया से हूँ, आप हिंदी समझ सकते हैं, पर आप अंग्रेजी में क्यों बात कर रहे हैं? क्योंकि अगर मैं जर्मन हूँ, अगर मैं किसी जर्मन से मिलूँगा जैसे कि पोलैंड में या स्पेन में या फिर मान के चलो भाई इंडिया में भी या थाईलैंड में, कहीं पे भी वो मिलेगा जर्मन से, तो वो जर्मन में बात करेगा, वो वो जो है अंग्रेजी में बात नहीं करेगा या लोकल लैंग्वेज में बात नहीं करेगा, वो जर्मन में बात करेगा, वो इंग्लिश में बात नहीं करेगा। तो ये चीज़ आपके अंदर ऐसा क्यों है? तो मैंने कहा कि यार चक्कर ये है कि हमारे अंदर जो है ना, जो इंडियंस के अंदर जो है एक इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होता है कि अगर हम अंग्रेजी बोलेंगे तो हम एक हाई स्टेटस पर्सन बन जाएंगे, और अगर हम हिंदी बोलेंगे तो हम लो स्टेटस पर्सन बन जाएंगे। तो ये चीज़ जो है, तो जब हम इस तरह से सोचेंगे, अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं उनको अब उनको उपदेश तो मैं दूंगा नहीं यहाँ बैठ के कि भाई ऐसे करो ये ऐसे करो, अब कर रहे हैं, अब थोड़ा अडॉप्ट, अब भाई जैसा वो बोल रहे हैं फिर मुझे उस हिसाब से बनना पड़ता है। अब उनको ये तो बोलूँगा नहीं कि मैं बार बार मैं तो हिंदी में बात करो, हिंदी में बात करो,
हिंदी में बोलो जी।
ये तो कर नहीं सकते। तो फिर मैंने बात करी और वो चीज़ उसने भी देखी, नोटिस करी, तो ये चीज़ बात सही भी है क्योंकि जो उसने बात जो कही थी उसने एकदम सही बात करी थी कि वो जो जर्मन बंदा है वो अगर वो कहीं जाता है और किसी जर्मन से मिलता है तो वो जर्मन में बात करेगा, अंग्रेजी में बात नहीं करेगा। अगर वो न्यूयॉर्क में जाता है तो वो जर्मन कोई मिलता है उसे तो वो जर्मन में बात करेंगे, समझे? तो वो चीज़ जो है बात एकदम सही है। और कोई रशियन होगा या कोई और पोलिश होगा, अगर वो अपने किसी बंदे से या बाहर कहीं मिलता है तो अंग्रेजी में बात नहीं करेंगे, वो उस अपनी लोकल लैंग्वेज में बात करेंगे, क्योंकि उनके अंदर एक इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स नहीं होता कि भाई अपनी लैंग्वेज अपनी भाषा को लेके। भारतीय लोगों में एक ये इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स बहुत ज़्यादा है, अ, क्योंकि चक्कर ये है कि बात मैं समझ सकता हूँ कि भारत की जो हिस्ट्री हिस्ट्री है कि भाई ढाई सौ साल से अंग्रेज़ों ने रूल किया और उन्होंने जो है एक इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स भारतीय लोगों के अंदर पैदा कर दिया। मेरे अंदर भी था ये इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स, वो पैदा कर दिया। और उस कारण से अ, बल्कि सच्चाई तो मैं ये बताऊंगा कि जब मैं छोटा था तो उस टाइम पे हमारे अ, हमारे जो जो मेरे फादर थे, तो मैं मैं इंग्लिश में बहुत कमज़ोर था। एक मैं हिंदी मीडियम में स्कूल में पढ़ता था, हिंदी मीडियम स्कूल था मेरा, गवर्नमेंट वाला जो हिंदी मीडियम होता है ना, जो 12 से 6 बजे का जो होता है, जो दिन में 12 बजे शुरू होता है और 6 बजे साढ़े छः बजे तक जो चलता है शाम तक, तो बॉयज़ स्कूल था हिंदी मीडियम दिल्ली में। तो मैं दिल्ली में हिंदी मीडियम से पढ़े हुए थे, पढ़ते थे और इंग्लिश में बहुत कच्चा वो था। तो हम जो मेरी जो कज़न होती थी वो जो थी वो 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 कैथोलिक जो अंग्रेजी मीडियम होते हैं ना उनके अंदर होती थी वो, मेरी कज़न जो बहनें थी। तो जब हम छोटे छोटे थे तो हम मिलते थे तो वो था ना जो क्या बोलते हैं आपको एक इंग्लिश की जैसे कि किताब पकड़ा दी और आपको रीडिंग करने के लिए बोलते थे, तो वो धड़ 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 वो बोल देती थी, एकदम सब कुछ ठीक ठाक वो बोल देती थी, जो इंग्लिश की चीज़ें धड़ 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 बोलती थी। और मैं करता था या ए वन किंग, तो मैं से बोला नहीं जाता था। तो वो होता क्या था कि फिर मैं रोने लग जाता था उस टाइम पे, रोने लग जाता था। तो होता ना कि सबके सामने थोड़ी सी बेइज्जती सी होती थी, तो वो उससे भी वो चीज़ मैंने बहुत झेली हुई है वो सब चीज़ें। और फिर कहते हैं पढ़ अंग्रेजी पढ़ अंग्रेजी, तो तो उस टाइम पे एक थोड़ी जो है ये चीज़ें भी देखी है कि देखा जाए तो अंग्रेजी अगर नहीं बोल पा रहा तो उसमें बुरा क्या है, अगर हम देखा देखें तो इतना ऐसा कोई बुरा तो है नहीं। लेकिन जो एक इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स हमने वो हम जो हमारे अंदर डाल दिया गया भारत के अंदर, इंडिया में, और वो चीज़ जो है आगे जाके बहुत बड़ा वो एक एक नासूर बन जाती है वो चीज़। आ हम जो है अपने आप को कभी भी एक बड़े लेवल पे नहीं देख सकते। हम अब इस इस माइंडसेट को अगर आप जब फॉलो करोगे तो होगा क्या कि आप हमेशा एक सबसर्विएंट टू गोरा के हिसाब से ही चलोगे, क्योंकि आप आप ये समझिए कि जैसे कि अम, आपने अम, आपने जैसे आप इंडिया में हो और आप जो है हिंदी बोलने में झिझक आती है, कई होते हैं मैंने देखे हैं हिंदी हिंदी नहीं बोलते, ये है वो अंग्रेजी बोलते हैं, अंग्रेजी बोल को स्टेटस मानते हैं। तो जब ये चीज़ आप देखोगे तो इसका मतलब ये हुआ कि जो आपकी अपनी आइडेंटिटी है उसको आप नहीं मान रहे, आपकी जो गोरे की आइडेंटिटी है उसको फॉलो करना चाह रहे हो कि मैं अगर गोरे जैसा करूंगा, गोरे वाइट कॉलर गोरे की तरह मैं करूंगा तो मेरे को अच्छा माना जाएगा, मेरे को हायर स्टेटस माना जाएगा। अ, इसके बाद अब जब ये माइंडसेट आप अगर बाहर जाते हो उसका एक उल्टा असर पड़ेगा, क्योंकि आपकी अपनी आइडेंटिटी तो कोई है नहीं। गोरा आपको कभी गोर, गोरा आपको अपने बराबर कभी बिठाएगा नहीं, देखेगा नहीं। और वो जब देखा कि आप उनकी जी हजूरी कर रहे हो, अंग्रेजी में उनको थोड़ा वो कर रहे हो, उस तरीके से कर रहे हो, तो वो एक, और अपनी लैंग्वेज में आपको शर्म आ रही है, तो वो चीज आप कभी भी उनके लेवल या उनसे ऊंचे लेवल पे पहुंच ही नहीं सकते। अब जैसे ये कहते हैं कि भाई भारत को विश्व गुरु बनना है, विश्व गुरु बनने से पहले आपको जो है, उसका मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। विश्व गुरु बनने के लिए कैसे विश्व गुरु बन जाओगे भाई, जब आपके अंदर एक अपनी भाषा के लिए कोई वो नहीं है, अपनी भाषा में बोल, बोलने में आपको एक वो होती है, क्या बोलते हैं, अम, अम, झिझक होती है, और आप कैसे, कैसे आप, कैसे आप विश्व, विश्व गुरु बन सकते हो, सोचने वाली बात है। इसका मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा कि इस, जो विश्व गुरु का जो ये सपना है, ये सब बेकार की बातें हैं, इन सब चीज़ों की ज़रूरत है भी नहीं हमें इस टाइम पे भारत में। विश्व गुरु पहले अपना होता ना, पहले क्या बोलते हैं कि पहले आपको अपना घर संभालना पड़ेगा, बाहर का विश्व गुरु वो बनने तो दूर की बात है, उसके लिए तो आपको सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स भी चाहिए होगा, एक सुपीरियरिटी चाहिए होगी कि आप अपने आप को आप ऊंचा देखो, एक यूनिटी चाहिए होगी। यूनिटी है नहीं भाई, भारत में यूनिटी भी नहीं है ना सुपीरियरिटी है। हम तो गोरों को बना के देखते हैं कि गोरे हैं, सब कुछ है, वो वही है, तो आप कैसे बन जाओगे विश्वगुरु? खैर वो तो ये बाद में बात करेंगे, अभी तो हिंदी की बात, अंग्रेजी की बात कर रहे हैं हम। तो ये चीजें हैं। तो अब देखा जाए कि जैसे कि अब Dating का हिसाब देखा जाए कि चलो, चलो इंडिया में अब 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 इसका ये मतलब है कि भाई अब अब आप ये सोचेंगे दीपक तो कह रहा है कि भाई देखो अंग्रेजी बोलना ही छोड़ दो, हम तो वो बन जाएं देहाती गांव के, ये वो दे हिंदी बोलना शुरू कर दें। मैं देखो ये कह रहा हूं कि आप अडेप्ट करो, आप जैसे अंग्रेजी को, आपको एग्जांपल देता हूं कि अंग्रेजी को इस तरह से देखो एक टॉयलेट की तरह, आपको थोड़ा अजीब सा लगेगा, अंग्रेजी को देखो एक टॉयलेट की तरह, घर में एक टॉयलेट की जरूरत होती है, पर उस टॉयलेट पे गर्व करने की जरूरत नहीं है हमें, ठीक है ना। टॉयलेट के बिना टॉयलेट के बिना गुजारा भी नहीं है, पर टॉयलेट पे गर्व करने की जरूरत नहीं है, घमंड करने की जरूरत नहीं है, समझे? इस तरह से देखो भाई, टॉयलेट है, जरूरत है, इसकी हमें जरूरत है और हमें जरूरत रहेगी, उस हिसाब से देखो। जब बाहर आ रहे हो तो इस चीज का जरूर ध्यान रखो। अगर आप इंडिया से बाहर जा रहे हो और एंग्लो सैक्सन कंट्री स्पेशली वहाँ जा रहे हो जॉब करने या अपना स्टडीज़ करने, तो इस हिसाब से देखो कि अंग्रेजी को अ, देखो एक शौचालय की तरह कि इसकी मुझे ज़रूरत है, लेकिन अगर मैं ये बोल रहा हूँ तो इसमें मुझे घमंडी नहीं होना, घमंडी नहीं होना चाहिए। और दूसरी बात कि जैसे आपको कोई भाई गोरी बंदी पटानी है, अंग्रेजी बोलती है वो बंदी पटानी है, तो उसमें आप कितनी अंग, बहुत बढ़िया अंग्रेजी बोलोगे, ऑक्सफोर्ड लेवल की अंग्रेजी बोलोगे, वो सब ये सब बेकार की बातें हैं, इस सब की ज़रूरत भी नहीं है। और बंदी अंग्रेजी बोलने से नहीं पटती, बाहर की, बाहर की कह रहा हूँ, बाहर की बंदी, हाँ इंडिया में, सॉरी बाहर की बंदी, बाहर की बंदी के लिए है, इंडिया की बंदी की अभी बात करेंगे हम। जो बाहर की जो बंदियां होती हैं वो चाहिए होता है दम चाहिए होता है, बंदे में दम कितना है, गेम कितना है, कितना गेम, कितना इमोशन, इमोशन स्टिमुलेशन, वो सब भी बात करेंगे हम हिंदी में। और वो सब चीज़ें इंडिया में भी ज़रूरत पड़ती हैं, लेकिन अब इंडिया में एक चीज़ है कि इंडिया में वातावरण जो है बहुत ज़्यादा इस तरह से है कि भाई लड़की भी, लड़की भी कॉलोनियल माइंड सेट है। आप जिस लड़की से आपको अ, पटाना है या आपने वो करना है, उसके साथ फ्रेंडशिप करनी है, संभोग तो मैं नहीं बोलूँगा उसे, <laughs> थोड़ा सा मुझे ध्यान रखना पड़ेगा हिंदी में बात करते हुए। तो आपने भाई हिंदी दिल्ली में और इंडिया में आपने जिस लड़की को आपने पटाना है तो वहाँ पे जो है वो लड़की भी एक कॉलोनियल माइंडसेट से भी ग्रस्त है। तो वहाँ पे क्या होता है कि आपने अगर अंग्रेजी के चार वर्ड बोल दिए तो बंदी जो आधा गेम तो वैसे ही ख़त्म हो जाता है। जो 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 मेट्रोपॉलिटन जो सिटीज़ होती हैं, दिल्ली विल्ली की हो गई, जो जो पॉश एरिया होते हैं, वहाँ पे तो आपने अंग्रेजी के चार वर्ड चार वर्ड बोल दिए तो, तो गेम वैसे ही आसान हो जाता है। महाराष्ट्र वगैरह ये तो मुझे ही पता है, तो मैं यहाँ ये नहीं कह रहा कि आप जाओ जी आप हिंदी, हिंदी में बात करने लग जाओ, भाई अडॉप्ट करना पड़ेगा सिचुएशन को वहाँ पे, ठीक है ना। और जब वो बंदी इन्फ्लुएंस में आता हो, इन्फ्लुएंस में आ जाए आपकी, थोड़ा सुनने लगे, तो उसे बताओ कि भाई अंग्रे अपनी भाषा का ये ये फ़ायदा है, वो है, पर अगर नहीं भी हो रही तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अपना काम निकालने के लिए कर दो, अंग्रेजी बोल दो वहाँ पे, भाई अडेप्टेशन इज इम्पॉर्टेंट, अडेप्टेशन कर लो, सीधी सी बात है। इंडिया में अगर हम गेम कर रहे हैं और वहाँ पे लड़की भी आ, ये मानते हैं कि अंग्रेजी अगर आप बोलोगे तो एक हाई स्टेटस होगे, ठीक है ना, और वो ये मानती है और आप अंग्रेजी बोलोगे तो वो आपको थोड़ा हाई स्टेटस देखेगी, और हाई स्टेटस देखेगी तो गेम थोड़ा आसान हो जाएगा और आप बंदी को पटा लोगे। तो गोल क्या है, बंदी पटाना। तो वहां पे अगर अंग्रेजी बोलनी पड़ रही है तो बोल दीजिए, क्या दिक्कत है, वहां पे बोल दीजिए। लेकिन अपने माइंडसेट में ये रखिए कि आप अंग्रेजी बोल रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो कोई भी भारत के अंदर कोई अंग्रेजी नहीं बोलता तो आप उससे बढ़िया हैं।
समझे? इन इन चीज़ों का ध्यान रखिए। कभी भी जो है अंग्रेजी बोलने पर घमंड नहीं होना चाहिए कि मेरे को घमंड है, मैं तो एक हाई हाई स्टेटस बंदा बन गया हूँ। ठीक है, बंदी अगर पटानी है आप बोल दो ठीक है ये है वो है, लेकिन कोई भी अगर जैसे कोई कोई आपको राह चलता कोई मिलता है वहाँ पे और वो हिंदी में बात कर रहा है तो उसको उस नज़र से नहीं देखो कि वो आपसे नीचा है, आपसे छोटा है। ये चीज़ बहुत ज़रूरी है, इस इन चीज़ों का आप देखो ध्यान रखना चाहिए। तो तो मेन जो इस वीडियो में बोलना चाह रहा हूँ कि जो अंग्रेजी है आप उसको यूज़ करो। जहाँ पे इंटरनेशनल अगर आप बाहर जाते हो तो वहाँ कोई दिक्कत नहीं है, आप अंग्रेजी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अंग्रेजी को अपनी आइडेंटिटी मत बनाइए। आपकी आइडेंटिटी जो है वो एक भारतीय है, तो वो एक उस पर गर्व होना ज़रूरी है। और भारत की आइडेंटिटी में अंग्रेजी का कोई वो नहीं है, मतलब कि अंग्रेज एक अंग्रेजी जो है वो अंग्रेजों की दी हुई एक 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 what we क्या बोलते हैं उसे, एक एक गुलामी की एक निशानी है। तो जितना हो सके उससे थोड़ा बचो, पर जहां पे जरूरत पड़े उसको बोलो। टॉयलेट टॉयलेट में बैठ के हम खाना नहीं खाते, समझे? तो टॉयलेट में बैठे खाना नहीं खाते, पर टॉयलेट की हम टॉयलेट के बिना हमारा गुजारा भी नहीं है, तो उसका जहां जरूरत है उसका यूज करो, और जहां पे नहीं जरूरत है उसको उसको करने की कोई जरूरत ही नहीं है। तो इन चीजों का ध्यान रखिए आप। तो मैं इस तरह के वीडियो बनाऊंगा, और भी मैं थोड़ा गेम से रिलेटेड मैं थोड़ा सेटअप कर रहा हूं अपना पूरा स्टूडियो वगैरह थोड़ा सा बढ़िया से सेटअप करूंगा और थोड़ा बढ़िया सॉलिड कंटेंट भी बनाऊंगा। बट इस तरह के कंटेंट बनाने का भी मुझे काफ़ी पैशन है, और मैं हमेशा ये देखता हूँ कि कोई भी चीज़ है, कोई भी चीज़ अगर चल रही है या कोई भी सक्सेस है किसी भी किसी भी किसी की गेम में, या किसी मैं देखता हूँ किसी बंदे को कि वो कुछ सक्सेस कर रहा है, तो उसके पीछे रीज़न क्या-क्या है। तो क्योंकि मैंने एक चीज़ देखी है कि जो देखो मतलब कि अब कहते हैं कि भाई हमारी लुक्स, इंडियन के लुक्स, चलो ठीक है, इंडियन के लुक्स जो हैं अगर हम बाहर जाते हैं तो हो सकता है कि वो लड़कियां पसंद ना करें, ये है वो है वो है ये, मतलब कई बतेरी बातें बनाते हैं लोग, ठीक है ना। तो वो मैं मानता हूँ चलो ठीक है, हम अंग्रेज अंग, हम इंडियन बंदा हूँ, जैसे मैं एक एक स्वीडिश का गोरा बंदा, उससे लुक्स लेवल में एक थोड़ा अलग होगा, मैं मानता हूँ इस बात को, लेकिन फिर भी एक जो एटीट्यूड होता है वो इंडिया का एकदम वैसा होता है, काफ़ी काफ़ी सही एटीट्यूड नहीं होता। वो अपने आप को काफ़ी नीचा समझते हैं, और नीचा इसको इसलिए समझते हैं क्योंकि वो अपनी इंडियन आइडेंटिटी को काफ़ी छोटा समझते हैं, और जब वो उस तरह से छोटा समझते हैं तो वो जब वो बाहर जाते हैं और किसी वेस्टर्न लड़की से बात करेंगे तो वो अपने आप ही उसको ऊंच- ऊँचा समझेंगे और जब ऊँचा समझेंगे तो गेम अपने आप ही टफ हो जाएगा। तो अगर आप नोटिस करोगे जैसे कि अमेरिका में या England में गोरों के बाद, गोरे बंदों के बाद जिसको लड़कियों में सफलता ज़्यादा मिलती है, जिस रेस को सफलता मिलती है वो कालों को मिलती है। जो जो काले बंद जो गोरों जैसे गोरे बंदे गोरी पट गंदी बंदी पटाते ही हैं, वही सेम रेस है। लेकिन उसके बाद जो नंबर आता है वो काले बंदों को आता है। काले बंदों को भी काफ़ी आसान होता है बंदी पटाना, सेकंड नंबर पे आती है वो रेस, काले बंदे जो हैं वो सेकंड नंबर पे आते हैं। उसके बाद फिर आपको मिलेंगे तुम जो अरब होते हैं, लैटिन होते हैं, ये आते हैं, फिर आते हैं तुम्हारे एशियन, और फिर एंड में आते हैं इंडियन, सबसे एंड में आते हैं इंडियन। और अगर देखा जाए एशियन और इंडियन मतलब कि बराबर बराबर मान सकते हो, लेकिन एशिया में कई बार थोड़ा सा एक एक थोड़ा वो फैशन सेंस स्वैग थोड़ा होता है एशियंस के अंदर, कोरियन पॉप कल्चर, तो थोड़ा सा एडवांटेज उन्हें मिल जाता है। लेकिन इंडिया में कोई भी चीज़ जो है एक पॉजिटिव नहीं हो रही, और वो और उसमें एक कॉलोनियल माइंडसेट होता है। अगर आप पर अब अब एक चीज़ आप देखिए कि जो काले हैं, मैं ये नहीं मानता कि इंडिया कालों से ज़्यादा देखने में बुरे लगते हैं, ऐसा कुछ है, ऐसा मैं नहीं मानता कि इंडियन जो हैं वो दो भी ठीक ठाक लगते हैं। इंडियन जो हैं अरब थोड़ा अगर सेहत वेहत बनाए तो वो भी अरब वगैरह जो होते हैं, मैक्सिकन, वो उसी लेवल पे लुक्स लेवल उसी लेवल पे रहता है, कालों से कालों के लेवल पे ही लुक्स लेवल रहेगा। लेकिन लड़की पटाने के मामले में वो सबसे पीछे क्यों रह जाते हैं? क्योंकि एक एटीट्यूड की कमी है। एक जो जो हम इंडिया में बड़े हुए हैं वो स्लेवरी माइंडसेट से बड़े हुए हैं, और जब हम बाहर जाते हैं वो ही स्लेवरी माइंडसेट ही हम लेके जाते हैं बाहर, और उससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है इस मामले में। और जो जैसे आपके जो अब ये कुछ वीडियो देख रहे होंगे और उनके जैसे कि कई जो हो सकता है कि कोई देख रहा हो और उसके फादर उसके बाहर माइग्रेट की करे हों, उनके फादर या पेरेंट्स माइग्रेट किए हुए हों, और तो होता क्या है कि जो फादर वगैरह जो होते हैं, फादर पेरेंट्स जो होते हैं, मदर, इनमें भी एक स्लेवरी माइंडसेट था इंडियन जो बाहर माइग्रेट हो गए, तो बच्चे जब पैदा होंगे उनके बाहर तो उनमें भी वो स्लेवरी माइंडसेट वो अपने आप ही वो इनहेरिट हो जाएगा। वो उस हिसाब से ही उन्हें सिखाएंगे, इस हिसाब से ही करेंगे कि भाई अ, अ, देखो जैसे कि कोई साठ के दशक में या सत्तर के दशक में कोई अ, बंदा बाहर गया, ठीक है, वो बाहर गया, उसके बच्चे पैदा हुए, नब्बे के दशक में बच्चे पैदा हुए मान के चलो, या अस्सी के दशक में बच्चे पैदा हुए उसके, तो वो उसे बताया कि इंडिया में तो ये है, इंडिया में तो वो है, इंडिया में तो वो गंदा है, इंडिया में तो ये है वो है, तो वो हिसाब से बताएगा। तो और जो वो बच्चा बड़ा होगा तो वो अपनी एक इंडियन आइडेंटिटी होगी उससे नफरत सी करेगा। और होता क्या है कि जो एनआरआई जो आपके जो जो भारतीय ओरिजिन के जो होते हैं, जो मतलब होते तो वेस्ट में पैदा हैं, लेकिन भारतीय ओरिजिन के जो होते हैं वो पाकिस्तानी नहीं, सिर्फ भारतीय वाले। पाकिस्तानियों में फिर भी मैंने देखा है कि एक उनमें एक आ, एक प्राउड होता है बी पाकिस्तानी, मतलब हर एक में नहीं, बट वो थोड़ा मैंने देखा है पाकिस्तानियों में। पर इंडिया में जो होता है वो बहुत ज़्यादा जो होता है वो डिटैच कर लेते हैं अपने आप को, आ, क्योंकि भाई पेरेंट्स से ही वो सीखा है, वेस्टर्न सोसाइटी भी उस तरह से बनी हुई है, पेरेंट्स से भी वही सीखा है, पेरेंट्स ने भी उन्होंने उस तरह से किया है। अरे वो पेरेंट्स के तो छोड़ो कि हमारे में हमारे फादर जो हैं वो उस तरह के हैं, वो भी अंग्रेज़ों को अपना वो मानते हैं, वो भी अंग्रेजों, भाई डॉक्टर बनेगा अंग्रेजी बोलेगा, डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, ये बनेगा वो बनेगा तो बढ़िया कहलाएगा, नहीं तो नहीं बढ़िया कहलाएगा। तो कहने का ये मतलब है कि आपको ये इस तरह का एटीट्यूड त्याग करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा अगर आपको एक बड़े लेवल पे सक्सेस चाहिए। अगेन हिंदी, Deepak Hindi इस चैनल का उद्देश्य Dating एडवाइस देना और भारत स्पेसिफिक Dating एडवाइस देना, आ, आ, क्योंकि उसमें मुझे काफ़ी महारत हासिल है, काफ़ी अच्छा मुझे एक्सपीरियंस है भारत के अंदर जो Dating एडवाइस वगैरह इस मामले में भी। आ, लेकिन मैंने कभी एक हिंदी में एक, एक डेडिकेटेड चैनल नहीं बनाया, तो अब मैं वो इसमें अब दिखाऊंगा। और जो मेरा सिस्टम है वो वन ऑन वन एकदम जो है इंडिया में बहुत बढ़िया चलता है। मेरे कई जो है क्लाइंट हैं उनको सक्सेस मिल रही है भारत के अंदर, मुंबई में, डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ में उन्हें सक्सेस मिल रही है, दिल्ली में कई जगह पे भी सक्सेस मिली है। तो ले तो इस चैनल पे मैं एडवाइस इस तरह से करूंगा कि भारत स्पेसिफिक हो, और मेरा एक उद्देश्य इस चैनल का ये भी है, हिंदी चैनल का उद्देश्य है कि ओवरऑल जो भारतीय लोग हैं उनकी एक, उनमें एक, एक दम आए, एक, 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 एक यार क्या वर्ड बोलूं यार उसे, मर्दानगी आए, एक, एक दम आए, एक होता ना जो दम होता है एक बंदे में, वैसा है। ये नहीं कि लिबिर लिबिर जो हल्के फुल्के से होते हैं बकरी की तरह से जो घूमते, मैं देखता हूँ बाहर जर्मनी में, अमेरिका में, ऐसे कोई दम ऐसा कोई दिखता ही नहीं, कोई साला कोई हल्के फुल्के वो हवा चलेगी वो वैसे उड़ जाएंगे, लाइट वेट जैसे बंदे होते हैं ना उस तरह के। एक दमदार बंदे चाहिए, बंद दमदार बंदे होते हैं तो बंदे अपने आप पट गए, गे, गेम की भी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, समझे। तो उस तरह की पर्सनैलिटी मैं चाहता हूं, क्योंकि मैं खुद उस तरह की, मेरी एक, मैंने जब सक्सेस करी थी तो ऑप्शन था कि भाई स्टार्टिंग तो मैं भी कॉलोनियल माइंडसेट था मेरा, पर मैंने देखा कि जब मैं उनको उस तरह से बात कर रहा हूँ तो वो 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 भाव ही नहीं दे रही, बिल्कुल भाव नहीं दे रही थी लड़कियाँ। तो मैंने अपने आप को बिल्कुल चेंज किया, 180 डिग्री कंप्लीट मैंने उस अपना चेंज किया, अपना एटीट्यूड चेंज किया, एक अल्फानेस लेके आया। तो वो सब चीज़ मैं अभी आपको बताना चाहता हूँ। और एक सुपीरियर माइंडसेट, उसके हम अभी बाद में बात करेंगे कि एक सुपीरियर माइंडसेट बहुत ज़रूरी है। इंडिया के लोगों में एक सुपीरियर माइंडसेट नहीं होता। इंडिया में जो है हमेशा या तो अपने आप को नीचा देखेंगे या फिर हद से हद वो बराबर, हम बराबर बराबर। भैया सुपीरियर बनना पड़ेगा, आप आपको जो है अपने आप को सुपीरियर बनना पड़ेगा, लेकिन अपने लोगों को साथ लेके चलना पड़ेगा, समझे? मतलब ये मतलब है कि यूनिटी होनी चाहिए, भारतीय लोगों में यूनिटी होनी चाहिए और अपने आप को सुपीरियर समझें, कलेक्टिवली सुपीरियर समझें दूसरे लोगों से ज्यादा। जैसे दूसरे लोग गोरे हो गए और कोई दूसरी जो रेस हो गई उससे हो गए, तो इस हिसाब से आपको सोचना पड़ेगा। इस हिसाब से अगर आपको एक इंटरनेशनल लेवल पे विश्व गुरु बनना है, एक बड़े लेवल पे बनना है, एक डोमिनेंट एक रेस चाहिए आपको, तो उस हिसाब से सोचना पड़ेगा। इस ये बहुत ज़रूरी है। और सबसे पहले आपको जो अंग्रेजी का जो ये जो कीड़ा लगा हुआ है इसको थोड़ा निकालना पड़ेगा। अगेन अंग्रेजी को बस इसी तरह से यूज़ करो जैसे कि टॉयलेट है। आपको बुरा लगे, मैं आपके कमेंट भी सुनना <laughs> चाहता हूँ, बुरा लगता है अच्छा लगता है, लेकिन सिर्फ इसी तरह से यूज़ करिए कि टॉयलेट है, टॉयलेट पे घमंडी नहीं होना चाहिए, पर टॉयलेट के बिना गुजारा नहीं है, जहां पे जरूरत पड़े उसको यूज़ करो, और अगर नहीं पड़ रही जरूरत तो अपना मत यूज़ करो, सिंपल, समझे? अब हो सकता है कि आपको जॉब में कहीं अंग्रेजी में बात करनी है तो कर लीजिए, लेकिन जब आप अपने दोस्तों में बात कर रहे हैं तो हिंदी में बात कर लीजिए, समझे? तो इन चीज़ों का ध्यान रखो, क्योंकि अपनी लैंग्वेज पे जब तक आपको गर्व नहीं होगा, अपनी लैंग्वेज अपनी लैंग्वेज अपनी आइडेंटिटी पे गर्व नहीं होगा, तो एक इंटरनेशनल लेवल पे आपको सफलता कभी नहीं मिलेगी। और एक एक जो एक आप सोच रहे हो कि हमारी एक आइडेंटिटी एक इंटरनेशनल पे एक लेवल पे एक सॉलिड इंडियन आइडेंटिटी हो, सो ये बात मैं इस वीडियो में बोलना चाह रहा हूँ। I hope आपको वीडियो अच्छा लगेगा। अगर आपके पास कुछ कमेंट्स हैं, कुछ आप आ, आ, बोलना चाहते हैं तो आप कमेंट्स में लिखिए, मैं सुनूंगा, मैं पढ़ूंगा और उस हिसाब से जवाब भी दूंगा। और कुछ इम्प्रूवमेंट के लिए अगर कोई चीज़ हो, आपके पास कुछ सुझाव हो तो वो भी मुझे बताइए, वो भी मैं सुझाव आपके लूँगा और इम्प्रूव करूँगा। थोड़ा मैं अभी अभी मेरा बूट कैंप सीज़न शुरू होने वाला है, तो उसके बाद फिर मैं अभी काफ़ी बिज़ी हो जाऊँगा और उसके बाद दो महीने, एक दो महीने में हो सकता है कि मैं थोड़ा अपना एक प्रॉपर सेटअप करूँ जगह का, जहाँ पे थोड़ा अच्छी तरह से मैं वो बना सकूँ वीडियो, थोड़ी क्वालिटी मैं इम्प्रूव करूँगा, हिंदी में भी अपने इंग्लिश में भी, तो कोई टेंशन नहीं है। और इंग्लिश इंग्लिश चैनल तो आप देख ही रहे होंगे, अगर नहीं देखा तो उसको देखिए। इंग्लिश चैनल में इंटरनेशनल लेवल पे जो मैं प्रूफ दिखा रहा हूँ वो वर्ल्ड में कोई नहीं दिखा सकता। अब देखिए, अब यही बात अब देखिए, जैसे कि मैंने जो है, ठीक है, मैं बाहर आया, गेम सीखा, फिर गेम सिखाया मैंने लोगों को, गेम मैंने लोगों को सिखाया, और अब मैं चैलेंज करता हूँ, गोरों को चैलेंज करता हूँ कि आप आप तो या तो वन ऑन वन pickup करा लो, लाइव स्ट्रीम माइक लगा के गोरी बंदी आप जाओ और मैं जाता हूँ, दिखा देखो किसका गेम बढ़िया है। student तो वो देखो, मेरा यूट्यूब चैनल देख लो, जो आप मेरा यूट्यूब चैनल अंग्रेजी वाला है, उस लेवल पे आपको रिजल्ट जो है कोई गोरा बंदा Dating कोच नहीं दिखा सकता। तो वो एटीट्यूड वो एटीट्यूड कैसे आया मेरे अंदर? वो एटीट्यूड इसी कारण से आया कि मैं अंग्रेजों को अपना बाप नहीं मानता, और आप भी अंग्रेजों को अपना बाप मानना छोड़ दीजिए। सिंपल एज that, समझे? अंग्रेजी को इतना यूज करिए जितनी इसकी जरूरत हो। इंडिया में अगर बंदी पटाने में जरूरत पड़ रही है उसको करिए, लेकिन ऐसा नहीं है कि अंग्रेजी बोलने में आपको घमंड आ रहा है। कभी घमंड मत करिए, अपनी भाषा ही आपकी सबसे बढ़िया है। बट अंग्रेजी बोलनी पड़ रही है, सामने वाली लड़की को कलोनियल माइंड सेट हो रखा है, वो उसे भी अंग्रेजी चाहिए, उसे अंग्रेजी बोलेगा तो बंदा वो गेम आसान हो जाएगा, तो बोल दीजिए, क्या दिक्कत है, ठीक है ना। और अगर आप बाहर जा रहे हैं फिर तो वहां पे तो फिर आपको अंग्रेजी की जगह और चीजें ज्यादा और ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं, तो उन चीजें आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि आप बाहर चले जाओ और आप जब दिखा रहे हो कि जैसे आप अंग्रेजी में बात करते थे वहां पे इंडिया में, दिल्ली में या मुंबई में, और उसी तरह कोशिश कर रहे हो, उसी तरह से आप वो अपना एटीट्यूड दिखा रहे हो वहां पे, वहां पे, वहां पे उस तरह से नहीं बंदी पटेगी। वहां पे बंदा चाहिए होता है रॉन, ऐसे एक दमदार बंदा चाहिए। उसके बारे में बात करेंगे। अंग्रेज जो मेरा अंग्रेजी चैनल है उसमें मैंने काफी कुछ बता रखा है गेम के बारे में, तो बट जो है आप उसको सिचुएशन के हिसाब से अडेप्ट करिए और आगे बढ़िए। तो तो इस वीडियो में यही बात बताना चाहता हूं और हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, bye.